इक्यावन शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ श्री नाभा माता, जो जम्मू में है। जम्मू से सिर्फ 50 किलोमीटर दूर तो आइए चलते हैं। जम्मू सिटी ने निकलने के बाद हाईवे और टनल से होते हुए, जंदरा रोड से होते हुए बस एक घंटा तीस मिनट की ड्राइव और हम पहुंच गए श्री नाभा माता मंदिर। नाभा माता एक ऐतिहासिक शक्तिपीठ, यह जम्मू से लगभग 50 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। यहाँ माता सती की नाभि गिरी थी, इसलिए इस शक्तिपीठ को नाभा माता के नाम से जाना जाता है। इतिहास और मान्यता, पुराणों, श्रीमद्भागवत कथा और महाभारत की कथाओं के अनुसार राजा दक्ष प्रजापति ने एक यज्ञ किया था। इसमें उन्होंने अपनी पुत्री सती और दामाद भगवान शंकर को न बुलाकर अपनी अन्य पुत्रियों और सभी दामादों को आमंत्रित किया था। जब सती ने देवताओं को विमान में बैठकर आकाश में जाते देखा तो उन्होंने भगवान शिव से पूछा कि ये सभी देवता कहाँ जा रहे हैं? भगवान शिव ने उत्तर दिया कि दक्ष प्रजापति यज्ञ कर रहे हैं और ये देवता वहां जा रहे हैं। उन्होंने भगवान शिव से कहा कि मेरे पिता के घर इतना बड़ा उत्सव है तो क्या मैं इसे देखने चलूं? भगवान शिव ने कहा कि उन्होंने निमंत्रण नहीं भेजा है। हे सती, राजा दक्ष ने बाकी सभी को आमंत्रित किया है, केवल तुम्हें ही नहीं बुलाया है। भगवान शिव ने सती से कहा कि यदि आप बिना बुलाए चली जाएंगी तो शील, स्नेह और मर्यादा नहीं रहेगी। लेकिन वे अपनी दासी के मोह और विधि के विधान से विवश थीं, इसलिए उन्होंने भगवान शिव की बात नहीं मानी और यज्ञ करने चली गईं। उनके पिता दक्ष ने उन्हें देखकर मुंह फेर लिया और उनका हालचाल भी नहीं पूछा। सती यज्ञ में भगवान शिव का भाग नहीं देख सकी। पति का अपमान देखकर सती क्रोधित हो गईं और उन्होंने अपना शरीर यज्ञ की अग्नि में समर्पित कर दिया। तब शंकर जी ने विकराल रूप धारण किया और माता सती को लेकर संसार भर में घूमने लगे। इस दौरान देवताओं ने भगवान विष्णु का आह्वान किया कि वे शिव को सामान्य स्थिति में लाएं और शांत करें। विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से सती के शव के टुकड़े टुकड़े कर दिए, जिसके बाद शिव को अपना संतुलन वापस मिला। कथा का अंत सती के शरीर के इक्यावन भागों में विभक्त होने से होता है, जो पृथ्वी पर गिरे। जहां जहां ये टुकड़े गिरे, पृथ्वी के उस भाग को शक्तिपीठ का दर्जा प्राप्त हुआ। कहा जाता है कि यहां सती की नाभि का एक हिस्सा गिरा था, इसलिए यह स्थान नाभा माता के नाम से प्रसिद्ध है। यहाँ बारह महीने प्राकृतिक रूप से पवित्र जल गिरता रहता है। इस जल से कई बीमारियां ठीक हो जाती हैं। इस स्थान पर आस्था रखने वाले लोग इस पवित्र जल को घर ले जाते हैं। यहाँ शेष नाग की आकृति वाली एक गुफा है और नाग देवता के भी दर्शन किए जा सकते हैं। यह प्राकृतिक गुफा आध्यात्म का केंद्र है। यहाँ आकर मानसिक शांति प्राप्त होती है। यहाँ ऐसी शक्ति विराजमान है जो हर किसी को सोचने पर मजबूर कर देती है और वापस आने पर सबको अपनी ओर आकर्षित करती है। स्थानीय लोगों और भारतीय सेना के जवानों की इस शक्तिपीठ में गहरी आस्था है। यहाँ कई भक्तों की मनोकामनाएं पूरी होती हैं। मेरा सभी पाठकों से निवेदन है कि आप सभी इस शक्तिपीठ पर आएं और देवी मां का आशीर्वाद प्राप्त करें।
देवी मां सभी की मनोकामनाएं पूरी करें। जय नाभा माता।